दोस्तों, Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। क्या आपको दो तीन महीना से बिल नहीं मिला है? तो दोस्तों, इसका समाधान आपके हाथों में है, क्योंकि अगर आपको 35 दिन से ज़्यादा हो गए पिछला बिल मिले हुए तो आप अपना बिल स्वयं बना सकते हैं। इसके लिए आपको बिजली कंपनी का बिहार में सुविधा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा और इस पे ये आप बीच में देख रहे हैं, वर्तमान उपभोक्ताओं के लिए सेवा, उपभोक्ता अपना बिजली बिल स्वयं बनाएँ और सेवाओं हेतु क्लिक करें। तो आप क्लिक कीजिए। आज मैं यही बताऊंगा कि आप अपना बिल कैसे खुद से बना सकते हैं। तो इसमें ये रेड कलर में जो आप गाइडलाइंस देख रहे हैं, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको सारा डिटेल मिल जाएगा जो कैसे क्या है। वैसे मैं ब्रीफ कर दूं, गाइडलाइंस पे जब आप डाउनलोड करेंगे तो आपको एक पीडीएफ मिलेगा, उसमें बहुत ही अच्छे तरह से बताया गया है सब कुछ। तो इसमें देखते हैं टर्म्स एंड कंडीशन, मतलब है जो आप NBPDCL या SBPDCL जो बिहार की वितरण कंपनी है उसका उपभोक्ता आपका होना चाहिए, Smart Meter कंज्यूमर आपका नहीं होना चाहिए, बिना मीटर के आप खुद से बिल नहीं बना सकते, मतलब अनमीटर्ड कंज्यूमर के लिए ये है ही नहीं। उसके बाद देखिए Disconnected, अगर आपका लाइन कटा हुआ है तो ऑब्वियसली आप बिल नहीं बना सकते हैं। और एक और महत्वपूर्ण है जो लास्ट में आप देख रहे हैं, जो कंज्यूमर का पिछला बिल जो है वो मीटर डिफेक्टिव पे नहीं होना चाहिए, वो रीडिंग पे होना चाहिए, तभी अभी आप रीडिंग देके बना सकते हैं। तो हम लोग एक डेमो देखेंगे, रियल डेमो देखेंगे। मैंने एक बिल बनाया है, उसको मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप सुविधा ऐप डाउनलोड कर लीजिए और ये जो उपभोक्ता अपना बिजली बिल स्वयं बनाए बॉक्स है, इसमें नीचे लिखा हुआ है सेवाओं हेतु क्लिक करें, तो इस पर आप क्लिक करिए अपना बिल बनाने के लिए। तो जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ गाइडलाइंस के बारे में तो मैंने बता ही दिया है। तो यहाँ अब आपको कंज्यूमर आईडी, तो जब आप बिजली का अपना कंज्यूमर अकाउंट नंबर डाल के प्रोसेस करेंगे तो नेक्स्ट वेरिफिकेशन के बाद ये आएगा। अगर आपका बिल बनने लायक होगा, जो जो कंडीशंस हैं जो मैंने बताया वो अगर आप सेटिस्फाई करेंगे तो आपका ये स्क्रीन आएगा। इसमें देखिए लिखा हुआ है जो we are ready for your bill generation, ठीक है, और आपको रीडिंग वगैरह के लिए मीटर के पास आपको रहना पड़ेगा। तो इसको जैसे ही आप प्रोसेस करेंगे तो रजिस्टर्ड Mobile No जो है उस पर एक OTP आएगा, तो आप प्रोसीड कीजिए। तो मैंने OTP जो आया था 114853 वो डाल के और नीचे जो वैलिडेट OTP है उस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट स्क्रीन में आपको रीडिंग डालने के लिए आ जाएगा और ऊपर देख रहे हैं के डब्ल्यू एच के डब्ल्यू, मतलब आपको के डब्ल्यू एच एनर्जी रीडिंग डालना है, के डब्ल्यू में मैक्सिमम जो डिमांड है एम डी वो डालना है। तो आप किसी पे भी क्लिक करके आप कोई भी रीडिंग पहले डाल सकते हैं। ऊपर में जैसे आप क्लिक करेंगे, शुरू में के डब्ल्यू एच वाला रीडिंग है डालने को, अगर आप चाहें तो के डब्ल्यू पे क्लिक करके पहले के डब्ल्यू भी डाल सकते हैं। तो देखिए ये रीडिंग मैंने जब चेक किया ये 422 था, और ये रीडिंग आप जानते हैं कैसे मिलता है आपको।
चलिए ये रीडिंग हम मीटर में निकालते हैं। दोस्तों मीटर में अगर लाइट नहीं भी है तो पुश बटन से आप रीडिंग ले सकते हैं। देखिए ये रीडिंग है 422, तो यहाँ मैं इसका स्नैपशॉट भी ले लेता हूँ। देखिए ये ले लिया इमेज। देखिए जैसे मैंने रीडिंग इंटर कर दिया और इसका इमेज ले लिया तो ऊपर में जो के डब्ल्यू एच है वो ग्रीन हो गया। तो रीडिंग तो आप इंटर डायरेक्टली कर देंगे और फोटो लेने के लिए आपको मीटर का फोटो लेने के लिए टेक फोटो पे क्लिक करेंगे। अगर आपका मीटर का फोटो अच्छा नहीं आया तो आप रिमूव फोटो करके फिर से आप फोटो ले सकते हैं। इसके बारे में मैं दो महत्वपूर्ण बातें बता देता हूँ। पहला तो ये जो रीडिंग लेंगे उसमें पहले जो जीरो जीरो वगैरह सब है वो नहीं लेंगे। दूसरी बात है डेसिमल के बाद हम लोग नहीं लेंगे, मतलब 422.2 रहता, 3 रहता तो वो सब नहीं लेते, हम लोग 422 ही लेते, और उससे पहले जीरो जीरो रहता तो वो नहीं लेते। ये राउंड फिगर में हम लोग लेंगे, आप ऐसे समझिए। अब मैं के डब्ल्यू पे जब मैंने क्लिक किया तो इसका मैक्सिमम डिमांड देने का आया। तो मीटर में जो इनका मैंने देखा 0.472 था, तो जीरो पॉइंट पॉइंट के बाद जो है दाहिनी तरफ हम लोग लिखेंगे 0.47, क्योंकि दो ही डिजिट तक आपको लिखना है। फिर टेक फोटो पे आप क्लिक कीजिए, देखिए यहाँ है 0.472, इमेज ले लिया। हाँ, इमेज लेके इसको राइट साइड जो टिक है, सही का निशान है, उस पर मैंने क्लिक किया। आप देखिए ये दोनों लेने पे भी ऊपर हरा हो गया, और ये रीडिंग भी जब मैं ऊपर के डब्ल्यू एच पे क्लिक किया तो ये भी दिखा रहा है मैंने कितना लिया था। तो अब आप देखिए देखिए जब मैंने दोनों रीडिंग डाल दिया तो जनरेट बिल के नीचे जो के डब्ल्यू एच है और के डब्ल्यू है ये दोनों आपको ग्रीन हो गया। जो रीडिंग नहीं लिए थे तो वो, वो रेड था। इसी तरह जब कॉमर्शियल उपभोक्ता NDS हैं तो NDS में एक पावर फैक्टर का भी आएगा और पावर फैक्टर में भी दो डिजिट तक हम लोगों को इसमें इंटर करना पड़ेगा, तो उसमें एक पीएफ वाला भी लिंक आएगा, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों सेल्फ बिलिंग करने में आपको अगर डाउट है जो कौन सा मुझे रीडिंग डालना चाहिए तो इसके लिए आप Arush Fundamentals पे जा सकते हैं और उसमें प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो ऑल सिंगल फेज मीटर में मैंने सारे मीटर का बताया हुआ है, जीनस, सिक्योर, लैंडिस एंड गायर, एचपीएल। और इसमें उसके बाद वोल्टेज के बाद जो फेज करंट और न्यूट्रल करंट दिखाता है उसके बाद जो के डब्ल्यू एच आता है, एक के डब्ल्यू एच आपको बिलिंग पैरामीटर्स में दिखाएगा, वो एक तारीख के जीरो जीरो आवर्स का होता है, और वोल्टेज करंट के बाद जो के डब्ल्यू एच दिखाता है वो वर्तमान के डब्ल्यू एच होता है और वही के डब्ल्यू एच स्पॉट बिलिंग में उपयोग होता है। तो आप चैनल पे जाके ये आपका जो मीटर है उस मीटर का देख के आप और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। नीचे टिक तो मैंने पहले ही कर दिया था, अगर आपने नहीं किया है तो अभी आप टिक कर दीजिए। उसके बाद जनरेट बिल पे आप क्लिक कीजिए। तो जनरेट बिल पे जब आप क्लिक करेंगे तो फाइनल कंफर्मेशन आपसे पूछेगा, जो आपका रीडिंग अब सबमिट होगा बिल जनरेशन के लिए, do you want to proceed. तो आप इस पे सही रीडिंग आपने अगर मिला लिया है तो इसको प्रोसीड कीजिए। अगर आपको कोई डाउट है तो कैंसिल करके आप फिर से रीडिंग डाल सकते हैं। तो प्रोसीड पे मैं क्लिक करता हूँ।
तो ये रीडिंग सबमिट करेगा। जो सर्वर है, जो कंपनी का जो बिलिंग सर्वर है उस पर तो डेटा कंपनी के बिलिंग सर्वर पे अपडेट होने के बाद आपको एक मैसेज आएगा जिसमें लिखा है, देखिए सक्सेस रीडिंग सेव्ड सक्सेसफुली, और फिर आपको एक रेफरेंस नंबर देगा। तो ये रेफरेंस नंबर जो देगा उसमें आपका कंज्यूमर नंबर ही रहता है और लास्ट जो है आठ डिजिट वो देखिए डेट रहता है। जैसे इसका लास्ट डिजिट है आठ छः दो हज़ार इक्कीस, अर्थात आठ छः दो हज़ार इक्कीस को ये बिल बनाया गया था। तो इसको आप चेक कर सकते हैं। इनका बिल बन चुका था, एक घंटा में इनका मैस बिल हमने डाउनलोड कर लिया और उसको जब हम मैंने देखा तो देखिए जो मैंने रीडिंग डाला था 422 वही है, यहाँ आप देख रहे हैं रीडिंग, वर्तमान माह का रीडिंग वही है 122 और पाव, पावर फैक्टर तो जीरो है और मैक्सिमम डिमांड जो इसका डाला था देखिए मैक्सिमम डिमांड 0.47 है, तो उसी अनुसार इनका जो है बिल बन गया। जनरली एक घंटे के अंदर आपका बिल बन जाता है, बहुत ही फास्ट सर्विस है दोस्तों, नहीं तो शाम तक तो ज़रूर आ जाएगा अगर आप दोपहर में बनाए हैं, मतलब 24 आवर्स में तो निश्चित आ जाएगा। तो उसको देखने के लिए आप वही बिल जनरेशन सर्विस में जहां जनरेट बिल किए उसके नीचे जो है रिक्वेस्ट नंबर से आप चेक कर सकते हैं अपना स्टेटस और बिल वहां आपको दिखा देगा। और नहीं तो आप अपना बिल इससे भी देख सकते हैं। सुविधा ऐप में मैंने बताया ही था, सारी सुविधाओं से लैस है ये सुविधा ऐप, इसीलिए नाम है सुविधा ऐप। तो सेवाओं हेतु क्लिक करें, इसमें आप बिल एवं रसीद देखें पे क्लिक करके आप अपना वर्तमान बिल देख सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए।